मेरे सबी भारत वासियों को शत शत नमन मैं मिसिस शंपा गुप्ता केलम इंटरनाशनल स्कूल की साइन्स टीजिटी टीचर आज आप सब के समक्ष एक अपनी बनाई हुई कविता कागिल दिवस के अफसर पर उन वीर सैनिको को शत धांजली के रूप में प्रकट करना चाहती हूँ जिनकी वज़े से हमारा गौरव आज भी कायम है मेरी कविता इस प्रकार है जहां अमावस की रात भी बेमानी हो जाए जिसके आगे तुफानों के भी कदम डगमगाए तपता सूरज हो या खौफनाक लहरे हो भोलियों की आतिशवाजी हो या प्रकृती के घाओ गहरे हो शब्द परिचे आधी का आधीन नहीं है जो मिट्टी की खुश्बू में लीन है जो ना भाव से ना घाओ से ना किसी हुंकार से डड़ा है पलक उठा कर देख ले बंधूर सर पर कफन और हाथ में तिरंगा लिए मेरे भारत का वीर खड़ा है कश्मीर की बर्फ हो या आसाम के खेत हो लक्षदीप का नीर हो या वेगिस्तान की रेत हो भारत की रखवाली भारत का गौरव कैप्टन बत्रा जैसे हजारों वीरों के हाथ में धरा है कारगिल दिवस नहीं कारगिल युग मनाएंगे इतिहास के पन्नों को पलट कर देख लो भारत विश्व विजेता था भारत विश्व विजेता होगा हम भारत विश्व विजेता ही कहलाएंगे धनिवार जेहिन